Hello friends, so friends, काफ़ी सारे योनो यूजर्स और नेट बैंकिंग यूजर्स अक्सर हाँ सवाल पूछा करते हैं, सवाल किया करते हैं कि भाई जब भी मैं Yono sbi application में या फिर Internet banking में कुछ काम करता हूँ, कुछ वर्क करता हूँ, तो वहाँ पर एक प्रॉब्लम मुझे अक्सर हाँ फेस करनी पड़ती है जो मोबाइल नंबर से रिलेटेड है। यानी कि वहाँ पर मैं कुछ भी वर्क करता हूँ, जैसे कि मान लीजिए मैं अपना यूजर नेम या फिर पासवर्ड या फिर दोनों भूल गया और उसे मैं Internet banking की हेल्प से रिकवर करना चाहता हूँ नेट बैंकिंग की मदद से, और जब मैं वहाँ पर पूरा प्रोसेस करना चाहता हूँ, यानी कि जो Internet banking के थ्रू रिकवर करने का प्रोसेस है यूजर नेम और पासवर्ड को, तो वो सारा स्टेप करना चाहता हूँ, तो मुझे वहाँ पर एक ऑप्शन आ जाता है, एक पॉपअप मैसेज आ जाता है कि your mobile number is not registered in internet banking. इस तरह का पॉपअप मैसेज आ जाता है जो कि आपको साइड में दिख रहा होगा। ऐसा क्यों, जबकि मैं कंफर्म हूं कि यही मेरा मोबाइल नंबर Internet banking से रजिस्टर्ड है और मेरे बैंक अकाउंट में भी रजिस्टर्ड है। ऐसा क्यों आता है और इसका सॉल्यूशन क्या है? तो दोस्त आज इस वीडियो को complete देखना, क्योंकि आज आपका भाई इस टॉपिक से रिलेटेड कंप्लीट जानकारी देने वाला है और साथ ही आपको सॉल्यूशन भी बताएगा। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए वीडियो में एंड तक बने रहना। तो चलिए शुरू करते हैं।
सो फ्रेंड्स, वीडियो को कंटिन्यू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपके माइंड में किसी भी प्रकार का सवाल या फिर क्वेश्चन उत्पन्न होता है कभी भी और कहीं भी, तो आप मुझे डायरेक्ट इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं और वहां पर आप फॉलो कीजिए, वहां पर अपना सवाल रखिए, चाहे आपको बैंकिंग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, Yono sbi से, योनो लाइट से, या फिर Internet banking से, या फिर किसी भी तरह का प्रॉब्लम है, समस्या है, तो आप मुझे वहां पर अपना सवाल रख सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जरूर दिया करूंगा। सो प्लीज सपोर्ट कीजिए, इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए और अपना सवाल रखा कीजिए। बात करते हैं मेन पॉइंट की। सो फ्रेंड्स, काफ़ी सारे यूजर्स को जो Internet banking का इस्तेमाल करते हैं, Yono sbi application इस्तेमाल करते हैं, अक्सर हाँ उन लोगों को ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। और ये प्रॉब्लम तब उनको फेस करनी पड़ती है जब वो लोग अपना पासवर्ड भूल जाते हैं या फिर यूजर नेम या फिर दोनों चीज़ें भूल जाते हैं और वो रिकवर करना चाहते हैं, तो वहाँ पर रिकवर करने के दौरान उनको मोबाइल नंबर मांगा जाता है और जैसे ही मोबाइल नंबर डालते हैं और सबमिट पर क्लिक करते हैं तो उनको बताया जाता है कि आपका ये मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है, प्लीज़ चेंज कीजिए, तब ये प्रोसेस कीजिए। मैं अभी आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूं। देखिए, सबसे पहले आप लोग क्या करते होंगे, अपना क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेते होंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप लोग सर्च करते होंगे ऑनलाइन या फिर W W W dot online S B I dot com, ठीक है, online S B I dot com ऐसा करके सर्च करते होंगे। सर्च करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाता होगा। उसके बाद आप लोग यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करते होंगे। जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करोगे तो इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर एक और ऑप्शन आपको देखने को मिलता होगा, ये रहा कंटिन्यू का, इस पर आप क्लिक कर देते होंगे। तो जैसे ही आप क्लिक करते होंगे ना, तो आप इस तरह के पेज पर आ जाते होंगे। कुछ इस तरीके से आपको पेज दिख जाता होगा। अब यहाँ पर आपको यूजर नेम और पासवर्ड मांगा जाता है, तो यहाँ पर आप अपना यूजर नेम और पासवर्ड भूल गए हो तो उसके लिए आप रिकवर करना चाहते होंगे। तो यहीं पर देखिए एक ऑप्शन है साइड में, ये रहा, इसको मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ।
तो यहाँ पर लिखा हुआ है फॉरगॉट लॉगिन पासवर्ड, ये रहा, इस पर आप क्लिक कर देते होंगे। तो जैसे ही आप क्लिक करते होंगे तो इस तरह का पेज ओपन हो जाता होगा। अब मान लीजिए आप लोग पासवर्ड भूल गए हो, ठीक है, तो उस सिचुएशन में आप क्या करते होंगे, इसको ऐसे ही रहने देते होंगे। उसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद इस तरह का पेज ओपन हो जाता होगा। अब यहीं पर मेन फंडा है, देखिए मेन प्रॉब्लम यहीं पर अक्सर हाँ काफ़ी सारे नेट बैंकिंग यूजर्स को फेस करनी पड़ जाती है। मैं यहाँ पर आपको सारा कुछ दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले आपको यूजर नेम मांगा जाता है, उसके बाद अकाउंट नंबर, उसके बाद कंट्री सेलेक्ट करने के लिए बोला जाता है, तो आप कंट्री सेलेक्ट करते होंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर मांगा जाता होगा इस बॉक्स में, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ और इस कोड को आपको डालना पड़ता होगा कैप्चा को। उसके बाद ये रहा सबमिट का बटन, इस पर क्लिक करना पड़ता होगा। तो जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करते होंगे तो आपको आ जाता होगा एक option mobile number not registered. मैं फिलअप करके दिखा देता हूँ। सो फ्रेंड्स देखिए, मैंने यहाँ पर सबमिट पर जैसे ही क्लिक किया तो इस तरह का एक पेज ओपन हो गया और यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है please enter the mobile number registered with internet banking. कुछ इस तरह का ऑप्शन आपको भी देखने को मिल जाता होगा। तो यही सेम प्रॉब्लम काफ़ी सारे यूजर्स को फेस करनी पड़ जाती है। अब वो लोग सोचते हैं कि भाई ऐसा क्यों, जबकि मैंने ऑलरेडी कंफर्म करवा लिया है कि मेरा registered mobile number internet banking में यही है, उसके बावजूद भी ऐसा क्यों होता है। तो दोस्त यहाँ पर दो ही सिचुएशन है जिस वजह से आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही होगी। सिर्फ दो कंडीशन है। कंडीशन ये है कि हो सकता है आपके बैंक अकाउंट में जो मोबाइल नंबर आप यहाँ पर डाल रहे हो वो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं होगा और आपको मालूम नहीं है, ठीक है, इसलिए आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। दोस्त मैं आपको बता दूं, आपके बैंक अकाउंट में दूसरा मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा और Internet banking में दूसरा मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा, तो इस सिचुएशन में ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है और हमेशा पड़ती रहेगी, ठीक है। तो सबसे पहले आप अपने ब्रांच में जाइए और वहां पर जाकर के आप पहले खुद से सेटिस्फाइड हो जाइए कि क्या वाकई में जो नंबर मैं यहाँ पर डाल रहा हूँ मोबाइल नंबर, वही मोबाइल नंबर हमारे बैंक अकाउंट में रजिस्टर्ड है या नहीं। अगर नहीं है तो आप बैंक अपने ब्रांच में जाइए और मैनेजर से अपडेट करवा लीजिए नंबर, जो आपका नंबर Internet banking में है वही नंबर आप अपने अकाउंट में रजिस्टर करवा लीजिए, लिंक करवा लीजिए। एक तो ये रहा और इसका सॉल्यूशन भी मैंने आपको बता दिया। दूसरा, अगर आप कंफर्म हैं और आपने पता भी लगा लिया है, यानी कि जाकर के कंफर्म भी ब्रांच में हो गए हैं कि यही मेरा मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है, उसके बावजूद भी अगर ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ रही है तो इसका सॉल्यूशन ये है कि आपको टेक्निकल इशू की वजह से ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही होगी। एक रीजन तो मैंने बता दिया। उसके बाद इसका सॉल्यूशन ये है कि आप कुछ टाइम के बाद आप दूसरे ब्राउजर में लॉगिन करके ट्राई कीजिए तो आप आसानी से लॉगिन हो पाओगे, आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेगी। तो ये दोनों तरीकों से आप अपना सॉल्यूशन निकाल सकते हैं, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर की प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप आसानी से अपने मोबाइल नंबर के रिगार्डिंग अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन फिर भी अगर आपके, आपको इस तरह का सवाल आता है या फिर इस तरह का प्रॉब्लम आता है इन दोनों सिचुएशन को करने के बाद, प्रोसेस को करने के बाद भी, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके बताना, उसका भी मैं सॉल्यूशन दूंगा वीडियो बना करके। तो आज बस इतना ही।
सो आई होप फ्रेंड्स आज की यह वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी और साथ ही आपको नॉलेज भी काफ़ी अच्छी मिल गई होगी। वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन है उसे जरूर दबा देना, और अगर आप लोग मेरे को पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा देना ताकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और हाँ, इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर जरूर कर देना ताकि और भी लोग इस टॉपिक के रिगार्डिंग जानकारी ले सके और उनका भी प्रॉब्लम सॉल्व हो सके। तो फिर मिलता हूँ आपसे फिर से किसी नेक्स्ट प्लस नॉलेजेबल वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।